वेलकम डियर स्टूडेंट्स, हम 9th class exercise1.2 कर रहे हैं। आज हम 1.2 करेंगे। जो हमारे पास पहला, दूसरा, तीसरा क्वेश्चन हम बुक से कर लेंगे, बाकी जो क्वेश्चन नंबर 4 और 5 है जी हम रिटर्न करेंगे और मैं आपको इसको समझाऊंगा। जो हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है exercise1.2 का, from the following matrices identify unit matrices, row matrices, column matrices and null matrices. हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है, हमें इसमें आइडेंटिफाई करना, शनाख्त करना कि उसमें यूनिट मैट्रिसेस कौन से हैं, रो मैट्रिसेस यानी कतारी मैट्रिक्स कौन से हैं और कॉलम मैट्रिसेस और नल मैट्रिक्स कौन से हैं। हमारे पास जो पहला मैट्रिक्स है ए, जिसमें देखें तमाम के तमाम एलिमेंट ज़ीरो हों, जिसके तमाम के तमाम एलिमेंट ज़ीरो हों वो होता है नल मैट्रिक्स। ये हमारे पास ए नल मैट्रिक्स, इसको हम नल मैट्रिक्स कह सकते हैं। बी, इसमें देखा जाए तो सिर्फ सिर्फ इसमें एक रो है, ऐसा कॉलम जिसमें सिर्फ एक रो हो उसको हम रो मैट्रिक्स कहते हैं, कतारी कॉलम कहते हैं। जी बी हमारे पास रो मैट्रिक्स है। सी है, इसमें सिर्फ सिर्फ एक कॉलम है, इसको हम कॉलम मैट्रिक्स कहते हैं। कॉलम मैट्रिक्स उसको कहते हैं जिस कॉलम में सिर्फ सिर्फ एक कॉलम हो उसको हम कॉलम मैट्रिक्स कहते हैं। जी हमारे पास डी जिसको हम आइडेंटिफाई करना है, ये हमारे पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। ई जिसके ज़ीरो एलिमेंट है, जिसके तमाम एलिमेंट ज़ीरो हो उसको हम नल मैट्रिक्स कहते हैं। जो एफ है कॉलम है, इसमें सिर्फ एक कॉलम है, जिन एक कॉलम है तो इसको हम कॉलम मैट्रिक्स कहेंगे। Question number 2, from the following matrix identify. इसमें जो हमारे पास जो कॉलम है, हमारे पास 9 कॉलम्स हैं, 9 मैट्रिक्स है। इसमें शनाख्त करना है कि इसमें स्क्वायर मैट्रिक्स कौन सा है, रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स कौन सा है, row matrix, column matrix, identity matrix, null matrix. जो हमारे पास पहला मैट्रिक्स है ये इसको हम कहेंगे रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। ऐसा मैट्रिक्स जिसमें रोज़ और कॉलमों की तादाद बराबर ना हो उसको हम कहते हैं रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। इस लिहाज से जो पहला कॉलम है वो है रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। जो हमारे पास दूसरा पार्ट है वो इसमें देखें, इसको हम कॉलम मैट्रिक्स कहें क्योंकि इसमें सिर्फ सिर्फ एक कॉलम है, जिसमें सिर्फ सिर्फ एक कॉलम है उसको हम कॉलम मैट्रिक्स कहते हैं। इसमें देखिए 2 रोज़ हैं, 2 ही कॉलम्स है, इस लिहाज से स्क्वायर मैट्रिक्स, स्क्वायर मैट्रिक्स उसको कहते हैं जिसकी रोज़ और कॉलम की तादाद बराबर है उसको हम स्क्वायर मैट्रिक्स कहते हैं। चौथा ये हमारे पास आइडेंटिटी है, ये देखिए इसमें तमाम तक डायगोनल्स 1 के इक्वल हो, बाकी सब ज़ीरो हो, उसको हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स कहते हैं। इस लिहाज से चौथा भी आइडेंटिटी होगी। जो पांचवा क्वेश्चन है ये भी इसके देखें 3 कॉलम्स हैं, सॉरी 3 रोज़ हैं और 2 कॉलम्स हैं, जिसके रोज़ और कॉलम की तादाद बराबर ना हो उसको हम रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स कहते हैं। इसमें देखा जाए तो सिर्फ सिर्फ एक रो है, जिसके एक रोज़ को हम रो मैट्रिक्स कहते हैं। जो पार्ट 7 है इसमें सिर्फ सिर्फ एक कॉलम है तो इस कॉलम मैट्रिक्स कहते हैं। कॉलम मैट्रिक्स को कहते हैं जिसमें सिर्फ सिर्फ एक कॉलम हो उसको हम कॉलम मैट्रिक्स कहते हैं। पार्ट 8 इसमें देखा जाए तो रोज़ भी तीन है, कॉलम भी तीन है, जिसके रोज़ और कॉलम की तादाद आपस में बराबर हो उसको हम स्क्वायर मैट्रिक्स कहते हैं। जो पार्ट एट है इसको हम स्क्वायर मैट्रिक्स कहते हैं। जो नाइन पार्ट है देखा जिसके तमाम के तमाम एलिमेंट ज़ीरो हैं, इस लिहाज से हम इसको नल मैट्रिक्स कहते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में हम आइडेंटिफाई करना है from following matrix identify diagonal scalar and unit. जो पहला ए है जिसका आपको पता स्क्वायर मैट्रिक्स होगा रोज़ कॉलम बराबर है, बी जे डायगोनल मैट्रिक्स, सी आपको पता है जी आइडेंटिटी मैट्रिक्स है जिसमें डायगोनल के एक एलिमेंट बाकी सब जीरो हो, डी आप डायगोनल कह सकते हो, ई भी स्केलर मैट्रिक्स कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, इसको हम रिटर्न हल करेंगे, ठीक है। As one point two question number four, find negative of matrix A B C D N E. हम इसमें मैट्रिक्स के नेगेटिव फाइंड करेंगे। किसी भी मैट्रिक्स का हमने नेगेटिव करना होना तो उसके हम मैट्रिक्स के जो तमाम साइंस हैं ना उसको हम चेंज कर देंगे तो हमारे पास वो नेगेटिव मैट्रिक्स आ जाता है। लेट्स सपोज हमारे पास कॉलम ए है, इसका हमने नेगेटिव मैट्रिक्स फाइंड करना है, इसका हमने नेगेटिव मैट्रिक्स करना है, इसके हम मैं इसकी जो तमाम साइंस एंड अलामतें हैं इसको हम माइनस कर देंगे, ठीक है। ये वन माइनस वन हुआ, ज़ीरो का आपको पता है माइनस वैसे जाता है, ये minus one minus one zero नफ़ी नफ़ी प्लस हो गया। ये हमारे पास हमने इसका साइंस चेंज कर अलामतें चेंज कर देने से किसी भी मैट्रिक्स के वो हमारे पास नेगेटिव मैट्रिक्स। इसी तरह हमारे पास पार्ट टू है बी, इसका हमने नेगेटिव करना है। इसी तरह हम करेंगे, हम इसका जब नेगेटिव लेंगे इसकी तमाम की तमाम अलामतें जो हम चेंज करें, माइनस थ्री जी हो जाएगा थ्री, माइनस टू जी टू हो जाएगा, माइनस वन जे वन हो जाएगा और वन भी, जिन हमने इसकी अलामतें चेंज कर देने से तो हमारे पास जो आएगा वो हम इसको हम कह सकते हैं कि ये हमारे पास और हमारे पास इधर पार्ट थ्री है सी थ्री माइनस टू। इसी तरह हम जब इसका भी हम अलामतें चेंज करेंगे two minus two minus six का माइनस सिक्स लेंगे तो वो सिक्स हो जाएगा, माइनस थ्री थ्री और ये टू। इसी तरह हम हमारे पास जो नेक्स्ट पार्ट है वो D minus three minus two minus four five, इसका हमें नेगेटिव फाइंड करना है।
इसकी अलामत three four two minus five, ये हमारे पास डी नेगेटिव आ गया। ए का नेगेटिव ये हमारे पास है, बी का नेगेटिव ये मैट्रिक्स और सी का नेगेटिव ये, डी का मैट्रिक्स। यानी हम किसी भी मैट्रिक्स की उसकी अलामतें अंदर चेंज कर दें, उसके हम जो फाइंड करते हैं उसको हम नेगेटिव मैट्रिक्स कहते हैं। 1.2 question number 5, find the transpose of each of the following matrices. हमने इस क्वेश्चन में ट्रांसपोज फाइंड करने हैं मैट्रिसेस के। ट्रांसपोज फाइंड करने का मतलब ये होता है किसी भी कॉलम के हम उसकी जो रोज़ को हम जो कॉलमों में चेंज कर दें, ये कतारों को कॉलमों में, कॉलमों में कतारों को रोज़ को कॉलम में चेंज कर देने से उस कॉलम का हम ट्रांसपोज फाइंड कर सकते हैं। ये हमारे पास एक मैट्रिक्स है, इसका हमने क्या करना है, हमने इसका चेंज करते हैं। क्या ट्रांसपोज लगाना तो कॉलम के ऊपर टी लगा दें, जीरो वन माइनस टू, ये हमारे पास कॉलम है, इसको हम रोज़ में का लिख लेते हैं। ये हमारे पास कॉलम का ट्रांसपोज आ चुका है। इसी तरह हमारे पास एक क्वेश्चन है बी फाइव वन माइनस सिक्स, ये हमारे पास रोज़ में, इसको हमने चेंज कर देना है कॉलम में, तो इसका हम ट्रांसपोज फाइंड कर लेंगे फाइव माइनस सिक्स। इस क्वेश्चन में हमारा जो मेन टॉपिक था कि हमने ट्रांसपोज फाइंड किया, ट्रांसपोज फाइंड का रोज़ को कॉलमों में जो कॉलमों को रोज़ में चेंज कर देने से हम उसका मालूम कर लेते हैं ट्रांसपोज। इसी तरह हमारे जो पास क्वेश्चन कोई भी और ले लेते हैं, एक हमारे पास डी पार्ट है, उसको लेते हैं टू थ्री ज़ीरो फाइव, इसका हमने मालूम करना है ट्रांसपोज। टू थ्री, इसको हमने ये रोज़ कॉलम में चेंज कर दिया, ये रोज़ को हमने कॉलम में चेंज कर दिया, ये हमारे पास इसका आ चुका है ट्रांसपोज। इस तरह एक एफ टॉपिक का एफ पार्ट है वन टू थ्री फोर, इसको हमने चेंज कर दिया ट्रांसपोज में वन टू थ्री फोर, रोज़ को कॉलम में चेंज कर देने से हमने इसका मालूम कर लिया है। ये था हमारा टॉपिक ट्रांसपोज का। Six one point exercise one point two, हमारा आज का टॉपिक है वेरीफाई डैट इफ़ ए, हमारे पास ये कॉलम है और बी जे, इसको हमने प्रूफ करना है कि हम इसका ए टी टी यानी ए का हम जो ट्रांसपोज लें उसका फिर ट्रांसपोज लें वो ए के बराबर होना चाहिए। यानी हमारे पास ये एक मैट्रिक्स है, इसका हम ट्रांसपोज लेंगे। ट्रांसपोज लेने का मतलब है कि रोज़ को कॉलमों में, जब कॉलमों को रोज़ में चेंज कर देने इसको हम ट्रांसपोज लेते हैं। यानी इस कॉलम का हम ट्रांसपोज लेंगे, उस ट्रांसपोज लेने के बाद उसका मज़ीद ट्रांसपोज लेंगे, जो वो आएगा वो क्वेश्चन यानी ए के बराबर इसके होना चाहिए। इसी तरह जो हमारे पास बी है इसका ट्रांसपोज लेंगे, फिर मज़ीद डबल ट्रांसपोज लेंगे, लेने के बाद बी के इस कॉलम के बराबर होना चाहिए। इसको हमने आज प्रूफ करना है। हमारे पास ए मैट्रिक्स है, वन टू ज़ीरो वन, इसका हम लेते हैं ट्रांसपोज। रोज़ को कॉलमों में चेंज करने वन टू, इसको हमने कॉलमों में चेंज कर दिया, ये हमारे पास ट्रांसपोज आ गया। इसका हम मज़ीद डबल ट्रांसपोज लेंगे, जो वन ज़ीरो टू वन यानी रोज़ को कॉलमों में चेंज कर दें। देखें हमने ए का इस कॉलम का ट्रांसपोज लिया, ये हमारे पास है, इसका मज़ीद ट्रांसपोज लिया, हमारे पास जो किसके बराबर आना चाहिए था, ए के। देखिए वन टू ज़ीरो वन ये हमारे पास प्रूव हो चुका है पहला पार्ट। इसी तरह हम पार्ट दूसरा भी प्रूफ करेंगे। हमारे पास बी एक मैट्रिक्स है वन वन टू ज़ीरो, इसका हमने ट्रांसपोज लेना है। ट्रांसपोज ले लिया, जिन रोज़ को कॉलमों में, जो कॉलमों को रोज़ में चेंज कर दिया, इसको ट्रांसपोज करते हैं वन वन रोज़ को हमने कॉलमों में कॉलम में चेंज कर दिया, ये टू ज़ीरो जो रो है इसको हमने कॉलम में चेंज कर दिया, ठीक है। सॉरी ये ऊपर अभी इसका एक ट्रांसपोज लिया है। अब हम इसका मज़ीद ट्रांसपोज लेंगे। इसका जो हमारे पास ये बी टी है ना, इसका मज़ीद ट्रांसपोज ले लेते हैं वन टू वन, यानी इसको हमने कॉलम में चेंज कर दिया। ये हमारे पास रोज़ है, इसको हमने फिर कॉलम में चेंज कर दिया है। वन टू वन ज़ीरो देखें इसके बराबर हो चुका है, यानी बी टी हमारे पास प्रूफ हो चुका है। इसी तरह ये भी हमारे पास ए का डबल ट्रांसपोज लिया तो हमारे पास ए, ये था हमारा एक्सरसाइज कंप्लीट हुई आज की।